नमस्कार दोस्तों आप सभी का अमारे इस चैनल में हारदिक स्वागत है अती महत्वपुन नौट्सस रंखला के अंतरगत कक्षा 10 हिंदी कृतिका भाग 2 से पाठ है आज का पाठ है जौर्ज पंचम की नाग कमलेश्वर आईए लेखक परीचे देखते हैं कमलेश्वर जी का जन्म 1932 मेन पूरी उत्तरप्रदेश में हुआ था पुरुसकार के रूप में पदम भुषन और साइट यकादमी पुरुसकार आपको मिल चुका है नई कहानी अंदोलन के अगवा रहे कमलेश्वर जी की प्रमुक रचनाय है राजा निर्बंसिया, खोई हुई दिशाएं, सोलोह छतों वाला गर, जिन्दा मुर्दे ये सारे आपके कहानी संग्रह है वही बात, आगामी अतीत, डाक बंगला, काली आंधी और कितने पाकिस्तान आपके उपन्यास है जिसके साथ ये आपने आद्मकता, यात्रा विर्तान और संस्मरन भी लिखे हैं जोर्ज पंचम की नाग पाट के अंतरगत, उपनेवेशिक दोर की मानसिक्ता और विदेशी आकर्षन पर गहरी चोट की है हमारे समाज में नाक किसका प्रतिक मानी जाती है इज्जत का इंगलेंड की कौन सी रानी हिंदुस्तान आने वाली थी रानी एलिजाबेट द्वितिय रानी एलिजाबेट कहां कहां का दोरा करने वाली थी हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल रानी ने हलके निले रंग का सूट बनवाया था उस पर कितना खर्चा हुआ था 400 पॉंड शंक इंग्लेंड में बज रहा था गूंज हिंदुस्तान में आ रही थी ये पंक्तियां जॉर्ज पंचम की नागपार से ली गई है रानी किस हवाई एड़े पर उतरने वाली थी पालम का हवाई एड़ा पर वह आये हमारे घर खुदा की रहमत कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं ये कतन पाट के नुसार दिल्ली ने कहा था फौरन दिल्ली हाजिर होने का हुक्म किसे दिया गया मुर्तिकार को किस विबाग की फाईलो में मुर्ती है तो खोजबिन की गई पुराता तो विबाग की फाईलो में मैं हिंदुस्तान के हर पहाड पर जाऊंगा और ऐसा ही पत्तर खोज़ कर लाऊंगा यहां पर में शब्द मुर्तिकार के लिए आया है ऐसी क्या चीज है जो हिंदुस्तान में मिलती नहीं हर चीज इस देश के गर्ब में छिपी हैं ये कतन सवापती का है मुर्तिकार के देश दोरे का करम क्या था तो सबसे पहले बद दिल्ली से बंबुई गया वहां से गुजराथ, गुजराथ से बंगाल, बंगाल से बिहार, बिहार से उत्रपरदेश उत्रपरदेश से मदराज गया और अंत में वो पंजाब जाता ए सन 22 में शहीد होने वाले बच्चों की मुर्तिया कहां सतापित थी बिहार सेक्रेटरियर्येट में 40 करोड में से कोई एक जिन्दा ना काट कर लगा दी जाए यह राय किस ने दी थी मुर्तिकार ने इसी प्रकार के और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करना न बुलें धन्यवाद